हेलो लर्नर्स, स्वागत करता हूं आप सबका फिर से मैं हमारे YouTube channel do it yourself में। आज जो हम लोग do it yourself बनाएंगे वो Session होगा 91 और IT का जो Session होगा वो 46 वाला Session होगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं और यहाँ से स्टार्ट एग्जाम करते हैं। देखिए आपको बोला जा रहा है open a blank workbook. Ji blank workbook यानी हुआ कि आपको एक्सेल का कोई शीट आपको ओपन करना है। क्योंकि डॉक्यूमेंट होता है वर्ड, वर्कबुक होता है आपका एक्सेल और स्लाइड होता है पावर पॉइंट। हमको वर्कबुक बोल रहा है ये, तो हमको यहाँ से स्टार्ट करना होगा एक्सेल। तो हम एक्सेल स्टार्ट कर लेंगे। एक्सेल स्टार्ट करके यहाँ से ब्लैंक वर्कबुक ले लेंगे, इसको क्लोज करते हैं। उसके बाद क्या करना है आपको, save the document your desktop, इसको सेव करना है। देखिए क्या करेंगे आप, फाइल पे जाएंगे, सेव पे जाएंगे, ब्राउज करेंगे। तो कहाँ पे बोल रहा है ये, तो डेस्कटॉप पे सेव करने के लिए बोल रहा है आपको। देखिए यहाँ पे डेस्कटॉप है, तो आप डेस्कटॉप पे क्लिक कर लीजिए और फाइल का जो नेम देंगे आप वो देंगे टाइम शीट। ठीक है, टाइम शीट देके इसको सेव कर देंगे और इसको यहाँ से कर देंगे सिंपली सबमिट। तो ये आपका पहला क्वेश्चन सॉल्व हो गया। आगे बनाते हैं हम लोग question number 2। Question number 2 start exam करते हैं। पहले स्टार्ट एग्जाम करके क्या करना है हमको, फिर से एक्सेल सीट ही ओपन करना है। तो ये देखिए यहाँ से एक्सेल ओपन कर लेते हैं। अगर आपके कंप्यूटर में एक्सेल पिन किया हुआ नहीं है तो मैं बता देता हूँ कैसे पिन करना है आपको। फिलहाल अभी इसको सॉल्व कर लेते हैं हम। पहले कह रहा है कि आपको एक्सेल ओपन करना है, चलिए एक्सेल ओपन कर दिए। आपको लिखना है यहाँ पे टेक्स्ट लिखना है ADUB, ADUBI, ADUB refinery, REFINERY, ADUB refinery लिखना है और इसको करना है बोल्ड। कैसे करेंगे बोल्ड, तो इसको सिलेक्ट कर लेंगे माउस से ही, माउस से इसको सिलेक्ट कर लीजिए और इसको सामने यहाँ देखिए दिख रहा है बोल्ड, इस पर क्लिक कर दीजिए। ठीक है, मैंने बोल्ड कर दिया और इसको सबमिट कर देंगे, वो बन जाएगा। ठीक है, ये हो गया हमारा पहला क्वेश्चन सॉल्व। अगला बनाएंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 स्टार्ट करते हैं। Open a blank Excel sheet, इसमें भी आपको एक्सेल सीट ही ओपन करना है। तो बहुत आसान है। एक चीज मैं बताने वाला था कि अगर बाई चांस अगर आपका यहाँ पे एक्सेल पिन किया हुआ नहीं है तो एक चीज चलिए इसको बता देता हूँ, उसके बाद फिर बनाएंगे। आप पिन कैसे करेंगे, तो आप देखिए यहाँ पे सर्च करिएगा और यहाँ पे लिखिएगा EXCEL। ठीक है, एक्सेल लिखने के बाद देखिए यहाँ पे आप इस पे राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा पिन टू टास्क बार। यहाँ पे अब पिन इसलिए बोल रहा है क्योंकि यहाँ पे पहले से पिन किया हुआ है, तो आप राइट क्लिक करके पिन टू टास्क बार कर दीजिए तो एक्सेल वहां पे आ जाएगा। आसानी होता है बनाने में। चलिए बनाते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 3।
तो स्टार्ट करना है पहले एग्जाम, और यहाँ से स्टार्ट करेंगे एक्सेल। एक्सेल स्टार्ट करने के बाद हमको क्या करना है, तो देखिए क्या कह रहा है कि ब्लैंक शीट लीजिए, ठीक है। सेलेक्ट एनी टू सेल्स, इसको सेल बोलते हैं हम लोग। ये जो देख रहे हैं ना बॉक्स, ये सेल कहलाता है। तो आपको बोला है कि कोई भी दो सेल को सिलेक्ट करिए, तो माउस से ड्रैग करिएगा, दो सेल आपका सिलेक्ट हो जाएगा। सिलेक्ट करने के बाद आपको चले आना है merge and centre option from home tab. तो होम टैब में देखिए एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे मर्ज एंड सेंटर, आपको बस इस पर क्लिक कर देना है मर्ज एंड सेंटर पे, ठीक है, और इसको कर दीजिए इसको सबमिट। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर 2 भी सॉल्व हो जाएगा। आगे बनाते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 4। ओपन करना है blank Excel sheet and insert a picture of your choice. बहुत इजी है ये पिक्चर इंसर्ट करना। पहले तो आप एक्सेल स्टार्ट करिए, इसके बाद हम लोग पिक्चर इंसर्ट करेंगे। क्या करेंगे उसके लिए आप चले आएंगे इंसर्ट, इंसर्ट से आ जाइएगा पिक्चर। पिक्चर पे आने के बाद स्क्रीनशॉट में देखते हैं कोई पिक्चर होंगे, तो कोई एक पिक्चर आपको यहाँ पे सिंपल इंसर्ट कर देना और इसको कर देना सिंपल सबमिट। ये क्वेश्चन नंबर 4 भी आपका सॉल्व हो गया। आगे बनाते हैं क्वेश्चन नंबर 5। क्या कह रहा है आपको कि इसमें भी आपको ब्लैंक एक्सेल शीट ओपन करना है पहले। तो पहले हम एक्सेल ओपन करेंगे, ठीक है। एक्सेल ओपन करने के बाद क्या करना है आपको, apply the green accent 6 colour to the row using home tab font fill colour format painter option home tab click to copy the format select row cell row and choice as for the apply. देखिए क्या करेंगे आप, परेशान मत होइए, क्वेश्चन बहुत हैवी दिख रहा है बट उतना हैवी है नहीं। क्या करें आप, सबसे पहले तो इसमें कलर लगाना है, शेप इसमें कलर डालना है। कोई फर्स्ट रो हमारा ये है, ये पहला रो हम सेलेक्ट कर लिए। सेलेक्ट करने के बाद आप क्या करेंगे, इसमें कलर आपको फिल करना है कौन सा, तो ग्रीन एसेंट 6। तो आप फिल कलर में आइए और यहाँ पे फाइंड करिए ग्रीन एसेंट 6 कहाँ है, यही है, कोई सा भी ऊपर वाला ही ले लेता हूँ मैं, ग्रीन एसेंट 6। ये कलर लेने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए फॉर्मेट पेंटर ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है, आप इस पर क्लिक कर दीजिए फॉर्मेट पेंटर पर। फॉर्मेट पेंटर पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, home tab clipboard selected row select cells row choice as per the formatting. आपको क्या करना है, बाहर कहीं क्लिक कर लेना है और सिंपल इसको कर देना है सबमिट। तो ये देखिए आपका बन जाएगा। फॉर्मेट पेंटर यूज करना है, कुछ नहीं, पहला जो रो होगा एक नंबर पे क्लिक करके पूरा रो सेलेक्ट कर लीजिएगा, एक पे क्लिक करिएगा पूरा रो सेलेक्ट हो जाएगा। फिर फॉर्मेट पेंटर पे क्लिक करके कहीं भी सेल में आप क्लिक कर दीजिएगा, वो आपका बन जाएगा। आगे बनाते हैं क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 6 क्या कह रहा है, तो सेम चीज, इसमें आपको एक्सेल शीट ओपन करना है। ये क्या हो गया भाई इसको, चलो इसको हम कैंसिल करते हैं, कुछ प्रॉब्लम आ रही है इसमें। ऐसा प्रॉब्लम हो जाए थोड़ा सा रिफ्रेश कर लीजिए सिस्टम को।
चलिए हम यहाँ से इसको स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 क्या करना है, तो पहले हमको एक्सेल ओपन करना है। एक्सेल ओपन करने के बाद इसको ब्लैंक लीजिए, इसको क्लोज करिए। तो क्या कह रहा है कि आपको एक ब्लैंक सीट लेना है, एंटर करना है टेक्स्ट यहाँ पे Adobe Refinery, ADUBI, Adobe Refinery आपको टाइप कर लेना है। टाइप करने के बाद आपको क्या करना है, इंडेंट को इंक्रीज करना है। Option move the text away, increase करना है क्या, इंडेंट। देखिए वो कैसे होता है, तो आप इसको सिंपल सेलेक्ट कर लीजिए एडोबी रिफाइनरी को, और देखिए यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा इंक्रीज इंडेंट का। यहाँ पे एक होता है डिक्रीज इंडेंट, एक होता है इंक्रीज इंडेंट। आपको इंक्रीज करना है यानी बढ़ाना है, तो एक बार आप क्लिक कर दीजिए सिंपल, ओके, और इसको बस कर दीजिए सबमिट। श्योरली वो सबमिट हो जाएगा। इंक्रीज इंडेंट मिल जाएगा आपको, होम टैब पे ही होता है। दो तरह का इंडेंट होता है, एक डिक्रीज इंडेंट होता है, एक इंक्रीज इंडेंट होता है, तो आपको इंक्रीज करना है। चलिए आगे बनाते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 7। क्वेश्चन नंबर 7 कह रहा है कि ब्लैंक एक्सेल शीट लेना है, मर्ज एंड सेंटर करना है। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, don't mind. आप पहले एक्सेल स्टार्ट करिए, इसको क्लोज करिए। क्या करना है, तो पहले मर्ज एंड सेंटर करना है from home tab alignment group to cell, to cell को मर्ज एंड सेंटर करना है, बाद में उसको फिल कलर कर देंगे। तो देखिए कैसे करेंगे, पहले आप दो सेल को सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ से सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा मर्ज एंड सेंटर का, इस पर क्लिक कर दीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद आप इस पर चले आइएगा फिल कलर पे, फिल कलर में जाइए एंड कलर तो कोई नहीं कर रहा है इसमें, तो चलो भाई हम कोई भी एक कलर चूज कर लेते हैं, यही कलर ले लेते हैं और इसको कर देते हैं सिंपल सबमिट। तो ये क्वेश्चन नंबर 7 भी आपका कंप्लीटली सॉल्व हो जाएगा। प्लीज़ अगर आप हमारे चैनल पे अभी तक न्यू हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, ताकि मैं आने वाले समय में कुछ और भी वीडियोस मैं आप लोगों के लिए ला सकूं। जरूरी नहीं कि सिर्फ do it yourself, otherwise और भी चीज़ें हैं जिनको मैं चाहूँ आने वाले समय में बताने की कोशिश करूँगा, ताकि आपको इन फ्यूचर बहुत सारी हेल्प आपको टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, कंप्यूटर से रिलेटेड आप लोगों को हेल्प मिलती रहे। तो चलिए आगे बनाते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 8। ठीक है, इसको क्लोज करते हैं। सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट the cell English, पहले तो इंग्लिश लिखिए आप यहाँ पे। इंग्लिश लिखने के बाद इस सेल को सिलेक्ट करिए। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन मिलता है ओरिएंटेशन का, फिर भी होम टैब पे अलाइनमेंट ग्रुप, ये अलाइनमेंट ग्रुप है, इस पे जाइए और यहाँ पे एक ऑप्शन आप मिलेगा ये वाला एंगल काउंटर, ये क्लॉकवाइज, सेल को सिलेक्ट कर लीजिए, ये वाला सेल है हमारा, इस पे जाएंगे और एंगल, ठीक है, और इसको कर देंगे सबमिट। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर 8 भी बन गया।
आगे बच रहा है हमारा question number 9 and question number 10। तो चलो भाई स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट एग्जाम करते हैं। ओपन करना है ब्लैंक एक्सेल सीट, स्टार्ट कर लेते हैं। कहाँ से, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसको क्लोज करते हैं, इस पर क्लिक करते हैं, ब्लैंक एक्सेल सीट और टेक्स्ट टाइप करना है वर्ल्ड स्टूडेंट। यहाँ पे आपको टाइप करना है वर्ल्ड स्टूडेंट्स। ये लिखने के बाद day text enter the day is an Indian holiday making the birthday of APJ Abdul Kalam. Now select the cell with the text and apply wrap text using कोई नहीं, बहुत इजी है। आपको क्या करना है, ये जो टेक्स्ट आपने लिखा है आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करके आप यहाँ पे देखिए ऑप्शन है रैप टेक्स्ट का, ठीक है। आप इस पर क्लिक करिए और सिंपल इसको कर दीजिए सबमिट। क्वेश्चन देखने में बहुत हैवी लग रहा था बट क्वेश्चन उतना वास्ट है नहीं। सिंपल आपको वो लिख लेना है स्टूडेंट वर्ल्ड ऐसा कुछ था। लिखने के बाद एक बार बाहर क्लिक करके फिर उस पर क्लिक कर लीजिएगा और ऊपर में होम टैब में मिलेगा आपको रैप टेक्स्ट करने का, आपको उस पर क्लिक कर देना है। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 10। तो पहला नंबर क्या करना है, तो हमको सबसे पहले एक्सेल स्टार्ट करना है, ठीक है। इसको क्लोज करते हैं और इसको स्टार्ट करते हैं। तो कह रहा है कि ब्लैंक सेट लीजिए और एंटर the values. आपको ये वैल्यूज टाइप करना है कीबोर्ड से। पहला वैल्यू है 65, फिर क्या दिया हुआ है 96, आप सीरियली इसको टाइप करिए। 96 के बाद है 85, चलो भाई हम टाइप कर लेते हैं 74, और फिर है 52, सॉरी 42 हो गया, 52, और 52 के बाद है 63, फिर है 35, ठीक है, फिर आपका 24, 12, 13, 28, 47, 49, 67, ठीक है। ये आपको टाइप कर लेना है। चलो भाई हम बी कॉलम में नहीं ए कॉलम में कर लिए, don't mind, रहने दीजिए उसको सिलेक्ट। उसके बाद क्या करना है, आपको सिलेक्ट करना है वैल्यूज को। तो कैसे सिलेक्ट करेंगे, माउस से इसको सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। माउस से सिलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, आपको चले आना है यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग एक दिया हुआ है ऑप्शन, ठीक है। आप इस कंडीशनल फॉर्मेटिंग में जाइए और यहाँ पे फाइंड करिए हाईलाइट रूल्स। ये देखिए हाईलाइट रूल्स है ना, तो आपको यहाँ पे लेना है लेस देन, ये वाला आपको ये लेस देन वाला ऑप्शन लेना है, ठीक है। हाईलाइट सेल्स रूल में जाइए, लेस देन में जाइए और इसमें आप जो डेटा फिल करेंगे वो फिल कर देंगे आप 40, ठीक है ना। और 40 करके इसको कर देंगे ओके, और इसको कर देंगे सिंपल सबमिट। तो ये आपका सॉल्व हो जाएगा। जरूरी नहीं बी कॉलम में आप ए कॉलम में भी सारा चीज लिखे, लेकिन आपको वो कंडीशनल फॉर्मेटिंग में टेक्स्ट को हाईलाइट करना कंपलसरी है, तभी आपका ये क्वेश्चन आपका सबमिट होगा। तो ये इस तरीके से टोटल 10 में 10 क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाता है। तो आशा करता हूँ आप लोग भी अपने लैब में टोटल क्वेश्चन बनाएंगे, बनाना भी है, बनाना चाहिए, क्योंकि जितना ज़्यादा आप क्वेश्चन बनाएंगे, अच्छे से बनाएंगे, तो उतना अच्छा मार्क्स स्कोर आप कर पाएंगे KYP के लिए। तो चलिए फिलहाल।